बेरोजगारी के दौर में मास्टर बन चुके Bihar में शिक्षक अब इस्तीफा दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश से लेकर के Bihar के कई शिक्षकों ने इस्तीफा दे दिया है। जो नव नियोजित शिक्षक हैं, जिनको नियुक्ति पत्र राजधानी patna के गांधी मैदान में बांटा गया था मुख्यमंत्री nitish kumar और तेजस्वी यादव के हाथों, वो अब इस्तीफा देना शुरू कर चुके हैं। दरअसल हम आपको खबर इसलिए बता रहे हैं क्योंकि लोगों को ताज्जुब हो रहा है कि जहां रोजगार नहीं है, बेरोजगारी का मसला है, ऐसे हालात में लोगों ने इस्तीफा देना क्यों जरूरी समझा। और ये सब लोगों ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को अपना इस्तीफा सौंपा है और उसमें अधिकतर यूपी के शिक्षक हैं। पोस्टिंग के बाद जो है शिक्षकों के इस्तीफा देने का सिलसिला शुरू हो गया है। कई जिला ऐसे हैं जहां से बड़ी संख्या में शिक्षकों ने इस्तीफा दिया है और ये शिक्षिका, शिक्षक और शिक्षिका ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को अपना इस्तीफा सौंप दिया है। पोस्टिंग के बाद शिक्षकों का यह इस्तीफा सामने आया है। हालांकि लोगों को इस बात का ताज्जुब भी हो रहा है कि आखिरकार मास्टर की जो नौकरी थी, राज्यकर्मी का दर्जा दिया जा रहा है, सब कुछ दिया जा रहा है, के के पाठक लगातार जा भी रहे हैं, लेकिन ऐसे हालात में ये आखिर हुआ क्या कि जितने पद भरे गए थे वो पद फिर से खाली हो रहे हैं। मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, मोतिहारी, कई ऐसे जिले हैं जहां पर शिक्षकों ने, यूपी के शिक्षकों ने खासतौर से इस्तीफा दिया है। पोस्टिंग के बाद का ये इस्तीफा सामने आया है और लोग इस बात को लेकर के चर्चाएं कर रहे हैं कि आखिरकार बेरोजगारी के दौर में शिक्षक इस्तीफा क्यों दे रहे हैं और शिक्षा विभाग भी इस पूरे मामले को लेकर के जांच पड़ताल करने में जुट गया है। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि जो के के पाठक हैं, अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग के, वो लगातार लोगों से मिलने जुलने जा रहे थे और स्कूल में आने, स्कूल से जाने का जो समय है और इन सारी चीजों को जिस तरह से सख्ती बरती जा रही है, शायद इसी वजह से कुछ जो टीचरों ने इस्तीफा दिया है उसमें यह भी बड़ा वजह, बड़ी वजह हो सकती है कि के, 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 के पाठक की जो सख्ती है, उस सख्ती के बिना पर ये लोग इस्तीफा दे रहे हैं। इसलिए कि लोगों को इस बात का अंदाजा है कि आने वाले दिनों में और भी सख्ती बढ़ती जा सकती है, इसलिए इस पूरे मामले पर शिक्षकों ने इस्तीफा देना शुरू कर दिया है। और ये पोस्टिंग के बाद यूपी के नवनियुक्त शिक्षकों का इस्तीफा आना शुरू हो गया। कई जिलों से ऐसी खबरें आ रही है जहां पर यूपी के शिक्षक और Bihar के भी बड़े बड़े संख्या में ऐसे शिक्षक हैं जिन्होंने अपना इस्तीफा सौंप दिया है। और कहा यह जा रहा है कि यूपी की के साथ साथ जो Bihar के शिक्षक हैं उनमें इस बात को लेकर के नाराजगी है कि के के पाठक बहुत सख्ती बरत रहे हैं उनके साथ और सख्ती बरतने ही की वजह से वो इस्तीफा देते नजर आ रहे हैं। हालांकि इस पूरे मामले पर अब तक सरकार की तरफ से या ये कि शिक्षा विभाग की तरफ से कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है कि वो लोग छोड़ क्यों रहे हैं, क्या मामला है, क्यों वो इस्तीफा देना चाहते हैं, पढ़ाना क्यों नहीं चाहते हैं, जबकि ऐसे हालात आ गए हैं कि लोगों के पास रोजगार नहीं है और रोजगार न होने की वजह से बड़ी संख्या में सरकार ने एक मेला लगाया था और मेला में मुख्यमंत्री nitish kumar ने यह कहा था कि देखिए एक लाख बीस हजार हम आप लोगों को नौकरी दे रहे हैं और आगे भी और अधिक संख्या में शिक्षकों की बहाली करेंगे। लेकिन अब खबर यह आ गई कि नए शिक्षकों ने इस्तीफा देना शुरू कर दिया। एक साथ तीस शिक्षक ने इस्तीफा दिया है और इस्तीफा से थोड़ा सा हड़कंप भी मचा है। समस्तीपुर में तीस शिक्षक ने एक साथ इस्तीफा देने का फैसला लिया है और यह जिला शिक्षा पदाधिकारी के सामने उन्होंने इस्तीफा दिया है। हालांकि इस्तीफा अब तक मंजूर नहीं हुआ है, लेकिन कई सारे वजह हो सकती है, कई कारण हो सकते हैं। कहा यह भी जा रहा है कि कुछ शिक्षकों की नौकरी कहीं और लग गई, केंद्रीय विद्यालय में लग गई है, शायद इस वजह से इस्तीफा दे रहे हैं। और कुछ शिक्षक इस वजह से भी नाराज हैं कि के के पाठक जिस तरह से सख्ती बरत रहे हैं, जिस तरह से शिक्षा का जो सिस्टम है उसे सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, उससे टीचरों में थोड़ी सी घबराहट भी थी, इसकी वजह से कुछ लोगों ने भी इस्तीफा दिया।